आपका माक्समुस अचैडमी पर जैसे कि आप लोग जानते हैं लास्ट क्लास में हम लोगों ने ये एक पजल आप लोगों को दी थी गाइस जो सीरीज अम लोगों ने स्टार्ट किए इंडरस्टिंग पजल उसकी फर्स पजल थी आप लोगों के पास यह और आज इसका सुल फिर्वूस क्या होने वाल है फर एक्रへडा करें ऑपके यहां पर क्या आपके पास यह यकश्पश्च नहबे ॉडिसल नमबर जो होगा वह minimum यहां पर जो ए की value होगी, क्योंकि यहां पर जो अने वाली है, जी कि गाइस क्या सिखें होगा, अगर आपने आपने पहें 500 लिया, और प्लस में 500 लिया, तो 1000 आ जाएगा, येस, लेकिन अगर आप 500 से एक्स्रा जाएगे, तो भी 1000 एक्स्रा आएगा, लेकि 500 से अकर अगर कम तो गैस जब आप 499-99 को एड़ करेंगे तो यह आएगा 998 तब तो यह थ्री डिजिट नमबर ही आएगा तो वह तो हम लेनी सकते हैं क्यानि यह confirm होगे कि हम यहाँ पर जो डिजिट लेनी है वह जो भी वैलू लेनी है 500 से बढ़ी होगी पहरी चीच दूसरी बात काईस अगर आप यहाँ भी 999 भी ले लेगे ना तो भी दोनों को जब दो बार 99 को एड़ करेंगे तो आपको आएगा दूसरा अगर यहाँ पर बना रहा है तो यहाँ पर भी बन ही आएगा क्योंकि दोनों ही है यह बट एक चीज़ नोटीस किजिए गाइस देखिए यहाँ पर यह लिखा था O, D and D और यहाँ लिखा है O, D and D और आपको क्या करना है इन दोनों कमबर को एड़ करना है तो गैस देखिए यहाँ पर आप पहले इसको एड़ करेंगे कोई डिज़िट आएगी दैन आप उसको यहाँ पर लिखतेंगे उसके बाद गैस आप साइके डिज़ वाले D को 2 डिज़िट को एड़ करके बना सकता है तो नहीं आएगा क्योंकि minimum डिज़िट भी हमारे पर 1 होती है जो सबसे 20 डिज़िट होती हो 1 अगर आप उसको भी एड़ करते है 2 तो आपका अंसर 2 आएगा येस तो 1 तो हो नहीं सकता दूसरा क्या कभी like for example अब 1 यहाँ पर आ रह लग सकता है क्योंकि यहां राइट साइड में यहां पर दो ही डिज़िट से तो इसलिए maximum क्यारी भी कितना आ सकता है यहां पर वह वन ही तो आ सकता है यहादो क्यारी आएगा वन यह फिर कुछ भी नहीं आएगा यह पॉसिवल है तो गैस हमने देखा कि एसी केवल एक एक अगर रिखा होगा तो थो six ले लिंगे तो ज्यादा हो जाए पिर यह निचे बन नहीं आएगा तो इसलिए मजबूरी है में एक फाइप नहीं पर वाला तो गैस अगर हम यहां पर फाइफ लेते हैं उसका कंफ्रम हो जाएगा कि बेंट क्या होने वाली है था नहीं होने यहां पर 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 यहां प भी पता चले कि जब हमें exactly पूरा नमबर पता चलेगा तो गैस अभी हम लोगों ने एक बात की कि इसकी value जो होने वाली है ये 500 से बड़ी होगी लेकिन 990 रेंट से छोटी होगी लेकिन गैस वो जो भी नमबर होगा उसमें एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि उसकी last two desert जो होगी वो 5 होगी तो हम लोगों ने देखा कि last two desert 5 आ लिए है तो हमने क्या किया ऐसे ही नमबर ले लिए जो 990 रेंट से छोटे है और 500 से बड़े है बट उनके last two desert 5 है तो for example देखिए यह 500 से बड़ा हम लोगों ने नमबर लिया जो 555 हो गया ऐसे 655, 755, 855 और 955 इन सभी के last में two desert 5 है यानि B की value 5 होगी यस और देखिए काई यहाँ पर E N की value आ रही थे वो E की value हर जागा 1 आ रही है इसका जब हमने sum की add डबल करके तो E की value 1 आ रही है यहाँ पर भी देखिए E की value 1 आ रही है और N की value 0 आ रही है यानि वो condition तो fulfill हो रही है यस अच्छा अब हमें पर सितना देखना है कि O और B की value कैसे like करेगी है ना guys चले उसके बाद guys हम लोगों ने देखा कि सारे number यहाँ पर जब आप N को add करेंगे तो आपने देखा यह तो E तो same था यहाँ भी E same था और N same था same यहाँ पर D देखो D तो same ही है ना D में कोई problem नहीं है लेकिन अगर हम बात करें तो देखो guys जब आप यहाँ पर 5 रखते हो तो इसका मतलब हो गया कि आपकी O और D की value same हो गई तो यह वाला case possible नहीं क्योंकि हमने condition पहली थी थी कि इन सभी alphabets की value जो होगी और different होगी दूसरा guys अगर आपने हाँ पर 6 लिया तो आपने देखा कि यहाँ पर 6 और यहाँ पर 3 यानि सब की value different आ रही थी और अब यह जो O की value आई है और यह V की value आई है यह दोनों values भी different values आई है तो यानि यह वाला answer हो सकता है ठीके guys यानि वो number 655 और हो सकता है इसमें इस वाली equation में आपको जो भी value मिलती है E V N और D और O की वही आप answer हो जाएगा जैसे O की value 6 हो जाएगी और D की value 5 हो जाएगी E की value 1 हो जाएगी V की value 3 हो जाएगी and again N की value 0 हो जाएगी यस पर जैसे आप guys 7 वाली case पर आएगे तो 7 वाली case पर देखेंगे कि यहाँ पर 7 था और जब आपने इसको sum किया दो बार तो guys आपने देखा कि यहाँ पर V की value 5 आ रही है जबकि V की और जो 5 जो है वो तो पहले स 7 दोनों values के आएगी guys different O की value 8 V की value 7 जबकि B की value कितनी थी 5 E की कितनी थी 1 और N की कितनी थी 0 यानि सारी values different आ रही है तो यह वाला भी answer हो सकता यह भी possible है लेकिन again next देखेंगे तो guys देखेंगे यहाँ पर O की value 9 और V की value 9 तो इसका मतलब है कि यह वाला case भी नहीं हो सकता है क तो guys हम ऐसा कह सकते है कि इस question के दो possible answer है जो कि एक 655 ठीक guys और दूसरा 855 ठीक है guys तो बस यही इसके solution होने वाले थे possible answer यही थे यही थे यह बैने आपको लोग को properly आपे लिख करके explain किया है जब आप आप इसको खुद तिंक करेंगे तो आपको एक minute यह एक minute इस question को करने मे लगने वाला है ठीके ना हलकिसी thinking की requirement है हलकास आप लोग को बस चीज़ों का eliminate करना है अगर परफली eliminate कर पाते है तो आप एक minute में इस answer easily निकाल लेंगे आप लोगों ने जिनको भी वीडियो शेयर कियो बिछली पजलस वगेरा जिनको भी दिखाई हो या जिनसे भी आप लोगों को ने उस पजल के रिगार्डिंग सेयर किया हो उनसे discuss किया हो उन सरी को यह solution प्रवाइड करा दीजेगा और आगे किसी को अगर आप इस तरी किस करना चाहते है तो आप उसको भी बजल सामें दे सकते हैं ठीक है और मैंने तो आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो प्रवाइड कराई है हलाकि रिकोड तो यह उसी दिन कर ली गए थी इसलिए आप लोग के कमेंट भी हम लोगों को नहीं आप नहीं लिए है ठीक है और वा हार वे खर शोग और आप ंट झार या करा और लोगों कर दो हम रहा है खरवी भत्रव इसलिए चालएड को नहीं चलते हैं चलते हैं और जा बेल सब्सक्तितों क। आप गषटरे जाप ऊट जार पांटे हैं जाए conve